सो गाइज़ आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप snapchat यूज़ करते हैं, snapchat के अंदर आपको कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आ जाती है। जैसे कि आप देख भी सकते हैं, जब भी लॉगिन करने का ट्राई करते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है ड्यू टू रिपीटेड अटैम्प्ट और other suspicious activity और access to Snapchat is Snapchat is temporarily disabled. आपकी snapchat है टेम्परेली डिसेबल्ड कर दी जाती है और आपको support code S S zero six यहाँ पर देखने को मिलता है। तो आप परेशान हो जाते हैं, लॉगिन नहीं कर पाते अपने snapchat के अंदर। इसका सॉल्यूशन क्या है, आज की वीडियो में इसका प्रॉपर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए जान लेते हैं हमें क्या करना है अपने अकाउंट को लॉगिन करने के लिए। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, आपको आना है प्ले स्टोर के अंदर। यहाँ पर सर्च बार में आपको snapchat को सर्च करना है। ठीक है, snapchat को सर्च कर लेते हैं। यहाँ से आपको snapchat को अपडेट पर लगाना है। आप देख भी सकते हैं अपडेट का ऑप्शन आया हुआ है। कुछ लोगों को अपडेट का ऑप्शन नहीं आता है तो आपको कुछ नहीं करना है, ऐसे ही आपको छोड़ देना है। और जिनको अपडेट का यहाँ पर शो कर दे तो यहाँ पर आपको अपडेट करना है, क्योंकि टेक्निकल इशू होने की वजह से कई बार प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है पुराने वर्जन्स में। तो आपको यहाँ से बैक आ जाना है अपडेट करने के बाद। देन उसके बाद एक और काम करना है, सेटिंग में आ जाइए डायरेक्टली, देन स्क्रॉल करिए नीचे, यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर लीजिए। मैं आपको बता दूं मेरे पास अभी रेडमी का मोबाइल है, आपके पास किसी और ब्रांड का मोबाइल हो सकता है। सेटिंग्स ऊपर नीचे हो सकती है बट काम सेम ही रहेगा। ठीक है, मैनेज ऐप्स में आना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है जो आपकी snapchat थी। कुछ लोगों को यहाँ पर ऐसे डायरेक्टली नहीं मिलता है जो snapchat वगैरह, मैं आपको बताऊँगा कैसे आपको करना है वो भी। तो snapchat को सर्च कर लेते हैं, थोड़ा सा वेट करेंगे। snapchat आ चुकी है, ओपन करते हैं यहाँ से इसको। ओपन करने के बाद आपको सबसे नीचे क्लियर डेटा देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको इसका क्लियर कैशे करना है, सबसे नीचे क्लियर कैशे लिखा है, इस पर क्लिक करिए और इसका क्लियर कैशे कर लीजिए। देन उसके बाद डायरेक्टली बैक आ जाइए। अब आप अपने snapchat को ओपन करके देखेंगे, लॉगिन करके देखेंगे, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। देन उसके बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती, आपको क्या करना है, आ, आपको यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करना है, यहाँ से इसको अनइंस्टॉल कर देना है। ठीक है, अनइंस्टॉल करने के बाद फिर से आपको प्ले स्टोर पर जाना है, इसको इंस्टॉल करना है। ये काम आपको करना होगा। और मैं आपको बता देता हूँ, सेटिंग के अंदर जब आपको ऐप इन्फो का ऑप्शन नहीं मिलता तो लॉन्ग प्रेस करके रखना आपको इसको, आपको इसको लॉन्ग प्रेस करिएगा, यहाँ पर आई का आइकन देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिएगा, आप देखेंगे डायरेक्टली ऐप इन्फो के ऑप्शन पर आ चुके हैं। तो यहाँ से आप इसका क्लियर कैच कर दीजिएगा। बस यही आपको काम कुछ करने होंगे और आप देखेंगे जो आपकी प्रॉब्लम होगी लॉगिन से रिलेटेड ss06 वाला जो कोड था वो सॉल्व हो जाएगा, फिर आपको देखने को नहीं मिलेगा। बस आज की वीडियो में तो आपको यही कुछ बताना था। फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम देखने को मिलती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके लिए और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल the.